तो इस समय आपको दिखाई दे रहा है मेरे सामने एक छोटा सा पार्सल और इस पार्सल में आए हुए है कुछ सर्किट्स यानि कि हमारे प्री वाले सर्किट्स आए हुए हैं तो आईए कर लेते हैं इसकी अन्वाक्सिंग तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि थर्मकॉल की शीट लगाई हुई है बहुत अच्छे से और ये है सर्किट्स ये बॉक्स हो चुका है खाली तो मैंने इसको कर दिया है साइड में और अब इस पन्नी के अंदर हमारे प्री अम्प्लिफायर वाले सर्किट होंगे तो ये दूसरा भी यही है दो तीन चार पांच छे साथ और ये है आठ यानि इस पार्सर में हमें आठ प्री अम्प्लिफायर वाले सर्किट्स में पहले हैं और ये सर्किट मैंने पहले भी मंगवाए हैं जैसा कि आपको पता ही है तो मैं इनके चेकिंग कर लिता हूं तो यह मैंने कनेक्शन कर लिया है और अभी मैं आपको इसको टेस्ट करके भी दिखाता हूं तो उससे पहले मैं आपको यह बता दूँ कि वैसे तो यह हमारा बोर्ड है और यह जो आइसी है इसके बैक साइड में जो इसके अपोजिट साइड में जो यह अपना कैपिश्टर लगा हुआ है तो यहां पर आप देखेंगे इस कैपिश्टर के बरावर में 4.7 यूएफ के दो कैपिश्टर लगें हैं एक इधर और एक इधर तो यह जो दोनों हैं कैपिश्टर इन दोनों कैपिश्टर की जो नेगेटिव वाले पॉइंट है वह अपगा हैड का एल और आर है और यह जो ग्राउंड है तो यह ग्राउंड तो ग्राउंड है फिर ग्राउ वोल्ट का नेगेटिव पॉइंट यहां पर आप देख रहे हैं पीछे के साइट में यह वाला और इस कैपिस्टर का जो पॉजिटिव पॉइंट है वह एक रेजिस्टेंस के थुरू होता हुआ इस साइट पर आके रुखता है तो यहां पर आप 12 प्लस जोड देंगे और य यहां तक बात रही आउट्पुट की तो आउट्पुट के लिए भी जैसे कैपिस्टर इस साइड लगे हैं 4.7 यूएफ के वैसे ही इधर भी लगे होंगे और इन दोनों कैपिस्टर की जो नेगेटिव लेग है माइनस वाला पॉइंट वही आपका आउट्पुट भी हो पूरी तरह से ठीक कर दी है और आई अब इसको टेश्ट करके देख लेते हैं यह हमारा है मेकैनिजम जुगाड़ वाला और यह मोटर लगी हुई है इसकी बैल्ट कहीं खो गई थी तो मैंने इसमें रवर्बैंड लगा रखा है बस रवर्बैंड भी लगा सकते हैं आप यह है कि रवर्बैंड बहुत जली गल जाता है और दूसरी बात फिर रवर्बैंड का जो size होता है वह uniform size नहीं होता मतलब कहीं पर पतला होगा तो कहीं मोटा होगा जिसकी वजह से आवाज इसकी लहरा जाती है तो अगर आपको बढ़ेया वाला मिल जाए एक दम परफेक् है और इसमें यहां पर एक speaker ही लगा हुआ है तो जिसकी वज़े से मैंने एक ही वायर कनेक्ट की हुई है ठीक है तो पहले मैं आपको एक चैनल की sound quality सुनवाऊंगा फिर दूसरे चैनल की sound सुनवाऊंगा उससे पहले जब circuit में प्रावलम थी तो एक चैनल में sound थोड़ी ज्यादा आया करती थी एक में sound थोड़ी कम आती थी लेकिन जब से यह रेजिस्टेंस की position चेंज की गई है तो उसके बाद से फिर दोनों ही चैनल में sound एकदम अच्छे से आती है और बरावर आती है एकदम बढ़िया तो आईए इसको test कर लेते हैं यह अपने supply कर दी ओन और आप देखेंगे कि यह हमारा amplifier है ठीक है तो अब चलाते हैं इसको लल लल ला लल लल ला बेता हो रहा है यह दिल बचल बचल के शायद ये रात दी दे करवत पतल पतल के ए दिल सरा संधंचा शायद वो आ कया है वो कौन है जो आकर खाबों पे जा गया है ए दिल मचे पता दी तू किस पे आ कया है तो अभी आपने साउंड सुनी एक चैनल की और यह वाला आप देख रहे हैं यह वाला सौकिट यहाँ पर लगा हुआ है और अब मैं एंप्ली फायर की वॉलियूम को बिलकुल भी नहीं छेड़ूंगा हैं अम्प्ली फायर की वॉलियूम जैसी थी बेस ट्रबल में बिलकूल का वैसा ही सेट है कुछ भी इसमें छेड़ खानी नहीं की गई है और अब मैं इसको यहां से हटा करके इसकी जगे दूसरा वाला चैनल कनेक्ट कर देता हूं ताकि आपको यह पता चल जाए कि दोनों चैनल में साउंड एकडम एक जैसी आ रही है कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है अब खीक है तो मैंने दूसरा चैनल कनेक्ट कर दिया है और अब इसकी साउंड को हम सुनते है हुआ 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 है ठीक है दोस्तों तो फिर मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुर्बार